नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे चैनल पे आज हम बात करेंगे भारतिया नेवी के यूटिलिटी हेलिकोप्टर के बारे में अभी आपने सुना होगा थोड़े दिन पहले कि भारतिया नेवी के लिए भारत सरकार 24 MH70 एंटी सबमरीन हेलिकोप्टर करीदने जा रही ह अमेरिका से लेकिन अब एक नई खबर आ रही है कि यूटिलिटी हेलिकोप्टर की लंबे समय से जो डिमांड थी भारतिया नेवी की वो भी पूरी होने जा रही है दोस्तो भारत सरकार ने सोमवार को अपने सबसे बड़े मेकिन इंडिया प्रोजक्ट के लिए टेकनिकल बिड इनवाइट की है और ये प्रोजक्ट 21,000 करोड का है जिसके अंदर नेवी के लिए यूटिलिटी हेलिकोप्टर बनाए जाने है और इस प्रोग्राम के अंदर फोरन वेंडर के साथ में भारतिया कमपनी भी काम करेगी और दोनों मिलके नेवी के लिए यूटिलिटी हेलिकोप्टर बनाएंगे दोस्तो अभी तक तीन फोरन कमपनी ने हमें अपने बिड सब्मिटिड किये हैं जो कि भारतिया कमपनी के साथ मिलके यहीं पर है एरबस के नाम से जिसके पास दो हेलिकोप्टर है जो हमें ओफर किये गए हैं पहला है H145M और दूसरा है पैंथर AS565 दूसरा मिनफेक्चरर जो है वो है अमेरिका से जिसका नाम है सिकोर्स की और इसका S76D हेलिकोप्टर है यह वही कमपनी है जिससे हम MH70R सबमरीन किलर हेलिकोप्टर करीद रहे है और तीसरा ओफर जो है वो रशिया से है कामोव के यह 226 टी के लिए और यह भी एक बड़ा प्रोजेक्ट है दोस्तों इसके इलावा दो और कमपनी है एक यूएस की बेल कमपनी और एक कोरिया की कोरियन अवीशन कमपनी जिन्होंने कोई भी ब है और सिविलियन हैलिकोप्टर को नेवी के इस्तेमाल के लिए उसको मोडिफाई करना दोड़ा डिफिकल्ट होगा और जो कोरियन अविएशन कमपनी है वो अभी इतनी ज्यादा डेवलप नहीं हुई है कि पूरी तरह से नेवी के लिए हैलिकोप्टर बना सके यह दो कार हो सकते हैं कि इन्होंने दोबारा कोई जवाब नहीं दिया और इसके अंदर हमारी लोकल जो सरकारी कमपनी है हिंदुस्तान एरोनोटिकल लिमिटेड वो भी ट्राई कर रही है कि उसे भी कोई ओफर मिल जाए और उसने अपना एडवांस लाइट हेलिकोप्टर इस कोंट् करता है या नहीं और अगर मैच करता है तो फिर वो इसके फिल्ड ट्रायल करेगी इसको चलाके देखेगी और हर एक पहलू पे इनका मिलान करेगी और इस काम के अंदर कम से कम दो महीने लग सकते हैं और इसी के साथ साथ नेवी जो एक काम और करेगी जो लोकल वेंडर्स जो हमारी लोकल कमपनी है पार्टनर्शिप में शामिल होगी उनकी भी एवैलुएशन करेगी उनका भी स्टेटस चेक करेगी कि उनका स्टेटस क्या है क्या वो इस सक्षम है हेलिकॉप्टर को बनाने में या नहीं और जो लोकल कमपनी है उनकी फैसिलिटीज को भी चेक कि और इनकी जो चेकिंग है वो काम इस महीने के अंत तक शुरू हो जाएगा दोस्तो इस साल के अंत तक यानि की लास्ट क्वार्टर जो 2019 का होगा अक्तूबर नुومबर और दिसमबर मन्त इस मन्त में लोकल वेंडर और फोरण वेंडर दोनों सिलेक्ट कर लिया जाएंगे और उसके बाद में लोकल कमपनी अपने फोरन वेंडर के साथ में मिलके एक फॉर्मल रिक्वेस्ट फॉर पर्पोजल बेजेगी यह फाइनल कदम होगा दोस्तों जो हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री है उसके पास फाइनेंशियल और टेकनिकल ऐसे कुछ पैरामिटर है जिसके बहाफ पे वह हमारी लोकल कमपनी जो है इस प्रोजेक्ट के लिए सिलेक्ट करेगी बिडिंग प्रोसेस के लिए और जो वो क्राइटेरिया है वो यह है क कमपनी की नेट वर्थ कम से कम 800 करोड होनी चाहिए नेट वर्थ का मतलब यह है कि उसकी एजसेट में से लाइबिल्टी निकाल के जो कीमत बचती है वो कम से कम 800 करोड होनी चाहिए और उसका रेवेन्यू अठारा सो करोड कम से कम होना चाहिए यह तो फाइनेंशिल क्राइ इसके इलावा वहे उस company का past experience भी देखेगी यानि ये देखेगी कि क्या वहे इस project को पूरा कर सकती है उसके पास past में कोई ऐसा project पूरा करने का experience है या नहीं है धन्यवाद जहिन